हे गाइस, यहाँ पे हम Chain Rule देखते हैं। Chain Rule में हम यहाँ पे कुछ डिफरेंट टाइप के हमारे फंक्शंस होंगे, उनका Differentiation करना होगा। जैसे sin x का क्यूब, यार ये Differentiation देखने में तो डिफिकल्ट लग रहा है, पर ये है बहुत आसान। जब एक बार Chain Rule हो जाएगा तो मेरी गारंटी है कि आपका ये Differentiation दो मिनट के अंदर अंदर हो जाएगा। सिमिलरली ये सारे क्वेश्चंस का Differentiation करेंगे हम दो मिनट के अंदर अंदर, और उसके बाद थोड़े से और डिफिकल्ट क्वेश्चंस करेंगे, जैसे कि इसका Differentiation, इसका, इसका एंड सो ऑन। ठीक है, मैं हूं दवनीत और आइए स्टार्ट करते हैं इस video को। हम स्टार्ट करते हैं हमारा sin x के क्यूब का Differentiation. यार अब देखो, मुझे sin x का Differentiation पता है, उसे कैसे लिखते हैं, d sin x by d x। ऐसे ही x cube का पता है, d x cube by d x होता है x cube का Differentiation. यानी अगर मैं लिख रहा हूं sin x का डैश, तो इसका मतलब होता है d sin x by d x। ऐसे ही x cube का डैश, तो इसका मतलब ये होता है। यहां पे sin x का क्यूब है, पर मुझे x cube का फॉर्मूला पता है, x cube में नीचे dx आता है, लेकिन sin x के क्यूब में डिनोमिनेटर में कुछ नहीं आता ऐसा उल्टा सीधा। तो मैं क्या करता हूं, मैं t ले लेता हूं sin x को, तो y हो जाएगा dt cube. ठीक है, अब देखो मुझे निकालना है y dash, यानी dy by dx। Okay, y की वैल्यू है t cube, तो dt cube by dx आ गया मेरा। अब अगर t cube का Differentiation करना है तो डिनोमिनेटर में dt होना चाहिए। ठीक है, तो मैं क्या करता हूं, डिनोमिनेटर में dt लाने के लिए dt by dt से मल्टीप्लाई डिवाइड करता हूं, फिर ये यहां पे राइट साइड में ले आता हूं, dx को लेफ्ट साइड पे, कुछ ऐसे। अब ये है dt cube by dt, ये मेरा सिमिलर है dx cube by dx से, ये होता है थ्री एक्स स्क्वायर, तो ये हो जाएगा थ्री टी स्क्वायर, है ना। और अब dt by dx निकालना है, इसके लिए मैं t की वैल्यू दोबारा पुट करता हूं sin x, तो ये क्या हो जाएगा, ये थ्री sin x का स्क्वायर, इसको ऐसे छोड़ देते हैं, ये d sin x by d x, sin x का Differentiation होता है cos x, ये मुझे पता है, तो ये आ जाएगा cos x। तो मेरा sin x का क्यूब का Differentiation ये आ गया three cos x sin square x। इसको सॉल्व करने का एक छोटा तरीका भी है। मेरा था sin x का क्यूब, sin x cube, इसका Differentiation था, तो मुझे पता है ये किसी फंक्शन का क्यूब है। अब इसका Differentiation होता है differentiation, differentiation of outer function, Outer function into differentiation of inner function. यानी आउटर फंक्शन क्या है, किसी नंबर का क्यूब। मुझे x क्यूब का पता है थ्री एक्स स्क्वायर होता है Differentiation, तो यहाँ पे sin x का क्यूब है तो इसका होगा थ्री साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। अब क्योंकि अंदर sin x है तो इसका Differentiation भी करना होगा, तो ये होगा three sine square x into sine x का Differentiation. Sin x का Differentiation होगा cos x, तो यही आ जाएगा three sine square x cos x, ठीक है। इसके लिए हम कुछ आसान एग्जांपल्स करते हैं, इससे क्लियर हो जाएगा आपको कि कैसे करते हैं क्वेश्चंस को। मैं सारे क्वेश्चंस आपको एक एक करके बताता हूं। गिवन है y equal to one by cos square x, यानी y की वैल्यू है cos x की पावर माइनस टू। अगर x की पावर माइनस टू होती, अच्छा तो सबसे पहले इसका Differentiation क्या होगा, chain rule से ये होगा differentiation outer function into differentiation inner function. Differentiation outer function का मतलब क्या, cos x की पावर माइनस टू, यानी अगर x की पावर माइनस टू होता तब Differentiation क्या होता, माइनस टू पावर बाहर आ जाती मल्टीप्लाई और एक कम हो जाती, तो माइनस टू एक्स की पावर माइनस थ्री। यहाँ पे cos x है तो ये होगा माइनस टू cos x की पावर माइनस थ्री इंटू, अब जो अंदर फंक्शन बच गया उसका Differentiation यानी cos x का Differentiation, तो ये होगा cos x का डैश। Cos x का Differentiation होता है माइनस साइन x, तो ये आएगा माइनस टू cos x की power minus three into minus sine x. बस हो गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये आएगा two sine x cos x की पावर माइनस थ्री, बस हो गया। तो इसको ऐसे ही लिखते हैं, पहले अंदर वाले फंक्शन का Differentiation, तो x की पावर माइनस टू का Differentiation ये आएगा माइनस टू cos x की power minus three into cos x का Differentiation होगा sin x, तो ये निकल के कुछ ऐसे आएगा, ठीक है। सिमिलरली अगला करते हैं, यार इसमें जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे उतना आसान हो जाएगा, तो मेरे साथ साथ प्रैक्टिस करते चलो, ओके। और फिर जब पूरा हो जाए तो एक और बार वीडियो चेक करना और फिर खुद प्रैक्टिस करना क्वेश्चंस को, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ओके। अब यहाँ पे लॉग ऑफ समथिंग का Differentiation है, तो इसका क्या होगा, पहले तो लॉग ऑफ समथिंग का Differentiation, मुझे पता है लॉग x का Differentiation होता है वन बाई एक्स, यानी जो अंदर वैल्यू है, अंदर फंक्शन है, वो नीचे आ जाएगा, तो नीचे आएगा one by x square plus six x plus five into जो अब अंदर फंक्शन है इसका differentiation x square plus six x plus five का Differentiation.
डिनोमिनेटर सेम रहेगा जो भी था। अब इसका Differentiation होगा एक्स स्क्वायर का Differentiation two x, six x का Differentiation होगा एक्स गायब हो जाएगा six, two x plus six, और फाइव का मेरा कांस्टेंट है इसका Differentiation जीरो होता है, तो ये आएगा two x plus six plus zero, यानी मेरा फाइनली आएगा two x plus six divide by ये x square plus six x plus five. ठीक है, तो देखो लॉग का Differentiation था तो अंदर की चीज यानी लॉग एक्स का होता है वन बाय एक्स, तो यहाँ पे जो डिनोम जो अंदर की चीज है वो बन जाएगा डिनोमिनेटर कुछ ऐसे, और फिर अंदर के फंक्शन का Differentiation जो कि आएगा टू एक्स प्लस सिक्स, तो ये कुछ ऐसे आ गया। अब ये वाला देखते हैं, यहाँ पे किसी फंक्शन की पावर नाइन है, x की पावर नाइन का Differentiation होता है नाइन इंटू एक्स की पावर एट, पावर मल्टीप्लाई और एक कम हो जाती है, तो यहाँ पे होगा three x square, sorry nine multiplied three x square minus nine x plus five, इसकी पावर एट मल्टीप्लाई बाय जो अंदर फंक्शन है इसका Differentiation, तो three x square minus nine x plus eight, sorry plus five, इसका Differentiation ये सेम रहेगा, इसका Differentiation होगा थ्री इंटू टू एक्स यानी सिक्स एक्स, नाइन एक्स में से नाइन बच जाएगा, सिक्स एक्स माइनस नाइन, ये कांस्टेंट जीरो हो जाएगा, तो आ गया मेरा नाइन इंटू दिस की power eight into six x minus. देख लेते हैं यहाँ पे किसी चीज की पावर नाइन है तो उसका Differentiation होगा nine into this nine minus one into अंदर वाले फंक्शन का Differentiation यानी ये। ठीक है, अब ये वाला करते हैं, यहाँ पे साइन एक्स स्क्वायर है यानी ये साइन एक्स का Differentiation जैसे है, तो कर देता हूँ, साइन एक्स का Differentiation होता है कॉस एक्स, तो ये आएगा कॉस और अंदर जो भी एंगल है वो, तो यहाँ पे एंगल है एक्स स्क्वायर, तो कॉस ऑफ एक्स स्क्वायर। अब जो अंदर फंक्शन है क्या होता था, differentiation of outer function, outer है मेरा साइन एक्स तो कॉस एक्स का स्क्वायर, और इनर फंक्शन क्या होगा फिर एक्स स्क्वायर, तो इस एक्स स्क्वायर का Differentiation ये आएगा cos of x square into two x, तो ये आएगी two x cos x square. ठीक है, तो सेम तरीके से ये आ जाएगा two x into cos x square. Okay, अब ये करते हैं, यहाँ पे कॉस है मेरा आउटर फंक्शन, इनर फंक्शन है साइन एक्स। अब कॉस का Differentiation होता है माइनस साइन, तो ये आएगा माइनस ऑफ साइन, और जो भी अंदर का फंक्शन था वो अंदर का फंक्शन है साइन एक्स, तो वो वैसे का वैसे रहेगा क्योंकि वो एंगल है, इनटू अब अंदर वाले फंक्शन का Differentiation साइन एक्स का Differentiation ठीक है, sin x का Differentiation होता है cos x, तो ये आएगा minus sine sine x into cos x, बस आ गया। तो ये आएगा minus sine of sine into cos x. यार इसको ना एक और तरीके से भी कर सकते हो आप, अगर अभी तक क्लियर नहीं है तो मैं sin x को t मान लेता हूं, ठीक है, एक एग्जांपल ले ही लेते हैं हम। तो मेरा जो y है वो cos sin x है, अब हो जाएगा cos t। मुझे निकालना है dy by dx, यानी मुझे d cos t by dt निकालना है, बाई dx निकालना है। Y की जगह ये पुट कर दिया, नीचे डिनोमिनेटर में dx था। अब ऊपर cos t है तो मुझे डिनोमिनेटर में t चाहिए, तो मैं dt by dt से मल्टीप्लाई डिवाइड करता हूं, तो ये हो जाएगा d cos t by dt into dt को यहां ले गया, x को राइट साइड ले जाता हूं, तो ये आएगा ऊपर dt नीचे dx। तो ये d cos t by dt होगा minus sin t into dt by dx। आप नोटिस करो ये यही है, ये सेंटेंस और ये चीज सेम है, एग्जैक्टली सेम है। Minus of sine, sine x की जगह टी पुट कर दो तो minus sine t into t dash है, टी डैश होगा d t by d x, तो सेम आ गया। टी की वैल्यू साइन एक्स पुट करोगे तो आपका सेम आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको हर बारी करने की जरूरत नहीं है, पर आपको पता होना चाहिए कि chain rule आता कहाँ से है, इसलिए मैंने बताया ये आपको, ओके। और अगर सॉल्व करने हैं क्वेश्चन को तो आसान है, differentiation of outer function into differentiation of inner function, okay. Similarly ये लॉग वाला करते हैं। यहां पे आउटर फंक्शन है लॉग एक्स, तो लॉग का Differentiation क्या होता है, वन बाय एक्स। तो यहां पे होगा अंदर साइन एक्स है तो one by sine x into, अब अंदर वाले फंक्शन का Differentiation यानी साइन एक्स का Differentiation जो कि होता है कॉस एक्स, तो ऊपर आ जाएगा कॉस एक्स, तो ये one by sine x into cos x, यानी cos x by sine x cot x आ जाएगा ये, ठीक है। तो सेम तरीके से one by sine x into sine x का डैश यानी cos x by sine x cot x, okay. ऐसे ही लॉग एक्स की पावर फोर कर सकते हैं। ये मेरा सिमिलर है एक्स की पावर फोर से, इसका Differentiation होता है फोर एक्स का क्यूब, तो यहाँ पे अंदर लॉग एक्स है तो ये हो जाएगा फोर लॉग एक्स का क्यूब इंटू, अब अंदर वाले फंक्शन का Differentiation यानी लॉग एक्स का Differentiation Log x का Differentiation होगा वन बाई एक्स, तो ये आएगा फोर लॉग एक्स का cube into one by x, बस हो गया। ठीक है, अब करते हैं हमारे स्पेशल Teachoo क्वेश्चंस। मैं स्टार्ट करता हूं इस क्वेश्चन से। यार अब ये साइन ऑफ समथिंग का Differentiation है, तो हमने देखा था क्या होता है Differentiation, outer function into inner function. Outer है साइन एक्स, तो इसका आएगा कॉस ऑफ जो भी अंदर है वो, यानी कॉस एक्स स्क्वायर। अब होता है into differentiation of inner function, यानी कॉस एक्स स्क्वायर का Differentiation. अब आप नोटिस करो यहां पे भी दो फंक्शन है, एक कॉस एक्स है और एक एक्स स्क्वायर है, तो यहां पे भी दो बारी Differentiation होगा, यानी chain rule एक और बार लगेगा। पहले बाहर वाले फंक्शन कॉस एक्स पे, तो वो होगा माइनस साइन एक्स, तो वो होगा minus sine of x square into, अब एक्स स्क्वायर का Differentiation, एक्स स्क्वायर का Differentiation होगा, एक्स स्क्वायर का Differentiation यानी टू एक्स, तो निकल के क्या आएगा ये कॉस ऑफ कॉस एक्स का square into minus sine x का स्क्वायर इंटू टू एक्स। ठीक है, पहले आउटर फंक्शन का Differentiation इंटू इनर फंक्शन का Differentiation. यहां पे दोबारा chain rule लगेगा, तो यहां पे आउटर है कॉस एक्स, तो वो होगा माइनस साइन एक्स, और इनर है एक्स स्क्वायर, तो वो होगा एक्स स्क्वायर का Differentiation टू एक्स। तो ये कुछ ऐसे आएगा, कॉस ऑफ दिस सॉल्व करेंगे तो मेरा Differentiation ये। सिमिलरली ये वाला करते हैं, यहाँ पे सेक का Differentiation हो रहा है पहले, यानी पहले आउटर फंक्शन है सेक, सेक का Differentiation जो होता है, सेक को प्यार होता है सिर्फ अपने आप से और टैन से, तो सेक का होता है वैसे sec x tan x, sec x tan x, तो यहां पे होगा sec cot x four tan x four into, अब अंदर है कॉट एक्स का स्क्वायर, सॉरी कॉट एक्स की पावर फोर। अब ये भी मेरे दो फंक्शन है, एक कॉट एक्स है और एक एक्स की पावर फोर है, तो इसका Differentiation करना है। अब यहाँ पे दोबारा लगेगा chain rule, तो ये जो पहले आया था वो पहले, और फिर कॉट का Differentiation, कॉट को प्यार होता है कोसेक से, सिर्फ कोसेक से होता है, और क्योंकि सी से स्टार्ट हो रहा है तो इसमें माइनस का साइन आएगा, तो ये आएगा माइनस कोसेक स्क्वायर और अंदर जो वैल्यू है एक्स फोर।
ठीक है, तो यहाँ का आउटर फंक्शन कॉट का Differentiation ये आ गया। अब इनर फंक्शन x की पावर फोर का Differentiation करता हूँ तो ये आएगा फोर एक्स का क्यूब, और ये जो दोनों थे ये और ये, ये सेम, तो यहाँ पे सेम यूज करेंगे तो पहले सेक और टैन आ जाएगा और फिर कॉट एक्स की पावर फोर का Differentiation यानी वो होगा minus cosec square into x की पावर फोर का Differentiation फोर एक्स क्यूब। तो फाइनल Differentiation ये आएगा मेरा। ठीक है, अब ये वाला करते हैं। यहाँ पे कॉस की पावर सेवन और अंदर कुछ है, यानी मेरा यहीं पे दो फंक्शंस हैं। तो सबसे पहले तो मैं ऐसे लिखता हूँ ब्रैकेट में कॉस, यार इस पूरे को ना टी लिख लेता हूँ मैं, क्योंकि अभी मुझे थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है, तो उसको आसान बनाने के लिए मैं इसको कॉस टी कर देता हूँ, कॉस टी की पावर सेवन। अब इसका Differentiation क्या होगा, x की पावर सेवन का होता है सेवन इंटू अंदर कॉस टी और इसकी पावर हो जाएगी सिक्स, एक कम, इंटू कॉस ऑफ टी का Differentiation. ठीक है, जहां पे ये टी लिया है मैंने, ये साइन ऑफ सेक एक्स का स्क्वायर। अब कॉस टी का Differentiation होगा minus of sine t into t dash, क्योंकि यहाँ पे Chain Rule लग रहा है तो टी का भी Differentiation होगा, तो ये टी डैश आ जाएगा। टी डैश का मतलब हुआ यहाँ पे, ठीक है, अब ये पूरा हो गया, ये है सेवन कॉस टी की power six equal to this t dash. अब सिर्फ टी डैश निकालता हूँ, टी डैश है मेरा sine of sec x square, इसका Differentiation. तो यहाँ पे आउटर फंक्शन है साइन, तो उसका Differentiation होगा कॉस, तो ये आएगा कॉस ऑफ जो अंदर था सेक एक्स स्क्वायर इंटू, अब सेक में जो अंदर था, जो एंगल के अंदर है उसका Differentiation, तो सेक एक्स स्क्वायर का Differentiation, सेक एक्स स्क्वायर का Differentiation होगा tan sec x tan x, तो tan x square sec x square into x square का Differentiation. अच्छा, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया, एक एक करके चलते हैं। सबसे पहले तो y की वैल्यू ये है, तो dy by D x ही होगा। मैंने यहाँ पे इसको t माना था ना, तो ये क्या आया था कॉस टी की पावर सेवन, तो ये आएगा सेवन इंटू कॉस टी की पावर सिक्स इंटू अंदर जो मेरा कॉस है उसका Differentiation कॉस टी।
ठीक है, तो इतना तो यहाँ पे लिख दिया मैंने। ओके, इतना हो गया। अब मुझे cos t का Differentiation निकालना है। Cos t का Differentiation, cos t का Differentiation होगा minus sine t into t dash, तो माइनस साइन t ये आ गया और t dash हो गया ये sin sec x square का Differentiation. अब sin sec x square का Differentiation, यहाँ पे आउटर फंक्शन है sin x, तो उसका Differentiation होगा minus cos x, sorry minus cos sec x square. अच्छा, इसको भी चेंज कर देते हैं, sin sec x square है तो मैं इसको मान लेता हूँ sin t माना था पहले, अब इसको p मानता हूँ, तो इसका Differentiation होगा cos p into p dash, यानी cos of sec x square into sec x square का Differentiation. Sec x square का Differentiation अब आसान है, sec x square का Differentiation, sec का Differentiation होता है sec x tan x, तो यहाँ पे x की जगह आएगा x square, तो sec x square tan x square into जो अंदर बच गया x square, इसका Differentiation, और x square का Differentiation होगा टू एक्स। तो फाइनली निकल के ये आता है। ये जो बड़ा सा आंसर है ये मैंने दो मिनट में सॉल्व कर दिया। ठीक है, यहाँ पे हमें इसे डिफरेंशिएट करना है। मैं नोटिस करूँ यहाँ पे ये दो चीजें हैं, एक ये फंक्शन है u, एक ये फंक्शन है v, यानी ये दो फंक्शंस का मल्टीप्लिकेशन है। तो मैं यहाँ पे यूज करता हूँ प्रोडक्ट रूल। ये होता है u dash v plus v dash u, है ना। राइट साइड में कहीं पे लिंक आ गया होगा, हमने प्रोडक्ट रूल लास्ट वाली वीडियो में समझाया था, वो चेक कर लेना आप। तो यहाँ पे पहले मुझे u dash निकालना है, v dash निकालना है, तो वही करता हूँ। U है मेरा cos x का क्यूब, इसका Differentiation क्या होगा, बाहर का फंक्शन है cos x, तो इसका होगा minus of sine x cube, और फिर जो अंदर x cube है इसका Differentiation, तो x cube का dash minus sine x cube, x cube का डैश होगा थ्री एक्स स्क्वायर, तो आ गया minus sine x cube into three x square. Similarly जो v dash है, v है ये साइन स्क्वायर x की पावर फाइव, यानी ये है साइन x की पावर फाइव का स्क्वायर, तो ये सिमिलर है टी स्क्वायर का Differentiation से, इसका क्या होगा टू टी होता है, तो ये होगा टू साइन x की power five into sine x की पावर फाइव का Differentiation. साइन x की पावर फाइव का Differentiation होगा पहले अब यहाँ पे भी दो फंक्शन है, एक साइन है और एक x की पावर फाइव है। आउटर फंक्शन है साइन, तो ये बन जाएगा कॉस, तो ये आएगा कॉस x की पावर फाइव इंटू अब x की पावर फाइव का Differentiation, यानी ये बन जाएगा फाइव एक्स फोर, ठीक है। तो v ये है मेरा, डिफरेंशिएट करूंगा तो ये आएगा टू साइन एक्स की power five into sine x की पावर फाइव का डैश, साइन एक्स की पावर फाइव का डैश होगा ये कॉस एक्स की पावर फाइव इंटू एक्स की पावर फाइव का डैश, और एक्स की पावर फाइव का डैश मुझे पता है फाइव एक्स का स्क्वायर, तो ये कुछ ऐसे आ गया। You dash ये, we dash ये, मैं पुट करता हूं इस इक्वेशन में, तो मेरा फाइनल आंसर ये आता है, ठीक है। ओके, यहाँ पे हमारी chain rule की वीडियो खत्म होती है। अगर आपको देखना है तो Exercise 5.2 आपका चैप्टर 5 class 12 NCERT से, वहां का चेक करना। और यार ये एनसीईआरटी से ना करना, Teachoo पे जाना, वहां पे कंसेप्ट वाइज में सारे क्वेश्चंस गिवन हैं, इंक्लूडिंग एग्जाम्पल्स और मिसलेनियस, और इंपॉर्टेंट भी मार्क्ड हैं, तो वहां से चेक कर सकते हो आप। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना हमें। ये हमारी नेक्स्ट वीडियो है इस प्लेलिस्ट की, यहाँ पे हम देखेंगे derivatives ऑफ इम्प्लिसिट फंक्शंस। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करना, क्योंकि जितना आप हमें हमारी वीडियो शेयर करोगे उतना हमें सपोर्ट मिलता है, ठीक है। चलो, सी you guys.